हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद है आप ठीक होंगे। तो आज स्टार्ट हम करते हैं लेजर का कंटिन्यू करेंगे। जो लेजर हमने कल पढ़ा था उसका हमने कल इंट्रोडक्शन दिया था, तो आज हम उस लेजर से रिलेटेड एक Practical Problem करेंगे और सीखेंगे किस तरीके से हम पोस्टिंग करते हैं लेजर में। तो आज हम देखेंगे एक Practical Problem जिसमें हम जर्नल पहले सीखेंगे और उसके साथ साथ फिर हम सीखेंगे किस तरीके से लेजर बनाई जाती है। ठीक है, ओके। अब मेरे पास एक क्वेश्चन है जो बोर्ड पर दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन जो मेरे पास यहाँ पे दिया है, क्वेश्चन क्या लिखा है वो आपको मैं बताता हूँ कि हमारे पास है journalise the following transactions and post them in ledger. मेरे पास कुछ ट्रांजैक्शंस है, उनको हम पहले जर्नल करेंगे और उसके बाद उसकी आप लेजर में सिखाऊँगा किस तरीके से हम लेजर में जर्नल एंट्रीज को पोस्ट करते हैं। ठीक है, तो कल मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में अंडरस्टैंड करवाया था। In the previous video we discussed about how the entries which we made in the journal are how they are then posted to the ledger. The process is called posting. How transferring the uh, transactions from the journal to the another book, that is a ledger. Ledger is a principal book of accounts. Ledger is a book that contains all the accounts which are related to anything, and there are three types of ledgers that we can maintain. One is called debtors ledger, another one is called creditors ledger, and third one is called general ledger. Fine, that we discussed in the previous video. So today we are starting the process of posting. So process of posting के साथ आपको मैं जर्नल का भी यहाँ पे रिवाइज हो जाएगा और फिर इस जर्नल से कैसे लेजर बनाई जाएगी वो हम आज देखने जा रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ओके। तो मेरे पास कुछ ट्रांजैक्शंस है, मैं यहाँ पे उनको पढ़, पहले पढ़ूँगा और साथ में आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेंगे, ठीक है, या आप नोटबुक पे इन ट्रांजैक्शंस को नोट डाउन करेंगे। आप एक काम कर सकते हैं, वीडियो को पॉज करके, ठीक है, तो उन ट्रांजैक्शंस को कॉपी करेंगे नोटबुक में। लेकिन आप अगर पोस्टिंग सीखना चाहते हैं तो आपको ज़रूरी है कि आपके पास नोटबुक और पेन साथ होना चाहिए। ऐसे ही नहीं आप वीडियो देखेंगे तो आपको उससे काम नहीं चलेगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स एक काम करना है आपको कि आपके पास जो नोटबुक है उस पर आप ये ट्रांजैक्शंस नोट डाउन करें, ठीक है, इस वीडियो को पॉज करके ट्रांजैक्शंस को नोट करें। फिर मैं यही जो ट्रांजैक्शंस है इन पे मैं जर्नल करवाऊंगा, थोड़ा ट्रांजैक्शंस को मैं पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद आप इसको वीडियो को पॉज करके कॉपी करेंगे, फिर मैं इसको सिखाऊंगा जर्नल, फिर जर्नल को आप यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, तो उसके बाद देखेंगे पोस्टिंग कैसे करते हैं इसकी लेजर में। एक Practical Problem आज हम करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे पहले बेटा जी ट्रांजैक्शंस को मैं पढ़ता हूँ और साथ में आप कॉपी भी कर सकते हैं। फाइन, ओके। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन दिया क्या दिया है, journalise the following transactions and post them in ledger.
Transaction number one, the Rahim commenced business with cash rupees five lakh comma furniture fifty thousand. Rahim business शुरू करता है फाइव लाख रुपीज के पैसों से और उसके पास वो पुराना अपना फर्नीचर कुछ था, ये फर्नीचर भी ये बिजनेस में ही इन्वेस्ट करता है, बिजनेस में लगाता है और ये बिजनेस में भी इन्वेस्ट जब करेगा प्रॉपरेटर कोई भी चीज बिजनेस में तो उसको हम कैपिटल कहते हैं। तो ये कैपिटल इन कैश फाइव लाख है और इन काइंड इसका कैपिटल जो फर्नीचर है that is fifty thousand, तो टोटल इसका फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड का कैपिटल बनेगा। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है paid cash into bank rupees fifty thousand. हम पे कर रहे पैसा जमा करवा रहे कहां पे, बैंक में, कितना, fifty thousand. Third transaction is he purchase goods on cash rupees four lakh. ये चार लाख रुपए का गुड्स खरीदता है, परचेज कर रहा है कि गुड्स किस पे, कैश पे, कितनों के, फोर लाख रुपीज के। Then sold goods on cash rupees seventy thousand and on credit to Mohan rupees forty thousand. So इसका क्या मतलब हुआ कि जो सेल्स हुए हैं, सेल्स हमारी टोटल हुई है seventy plus forty, seventy thousand cash sale है और फोर्टी थाउजेंड क्रेडिट सेल है, टोटल सेल होगी वन लाख टेन थाउजेंड। इसके बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है paid rent rupees five thousand through cheque. हमने रेंट पे किया होगा किसको, लैंडलॉर्ड को, तो चेक हमने दी है तो बैंक से पैसा निकलेगा, क्लियर है। नेक्स्ट है purchase furniture rupees ten thousand through cheque. हमने और फर्नीचर बिजनेस के लिए खरीदा है, that is an asset ten thousand rupees और उसको भी पे किया है चेक के थ्रू, that means पैसा निकलेगा बैंक से। Next transaction is seventh transaction, that is sold goods costing rupees ten thousand for rupees fifteen thousand. हमने टेन थाउजेंड के गुड्स को फिफ्टीन थाउजेंड में भेजा है। तो यहां पे आपको याद रखना है, जब भी आपको जर्नल करनी होगी, जर्नल में बेटा हम कभी भी कॉस्ट प्राइस नहीं लेते, जब हमें सेल्स दिखाना होगा तो हम हमेशा सेलिंग प्राइस लेते हैं। तो सेल यहां पे सोल्ड गुड्स कॉस्टिंग टेन थाउजेंड अगर लिखा भी है तो हमें फिर भी क्या लेना है, सेलिंग प्राइस। यहां पे हम प्रॉफिट को सेपरेट इंडिविजुअली कैलकुलेट नहीं करते, यहां पे आपको फिफ्टीन थाउजेंड का ही देखना होगा, सेलिंग प्राइस पे ही सेल्स होती है, तो इसको हमें कुछ नहीं करना है कॉस्ट प्राइस को। उसके बाद है Rahim paid fee of her daughter out of the business account. Rahim अपनी बेटी का फी पे कर रहा है, किससे, बिजनेस अकाउंट से पे कर रहा है। तो इसका मतलब हो गया प्रॉपरेटर पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से पैसा ले रहा है, तो उसको क्या कहते हैं हम, ड्राइंग्स। फाइन। इसके बाद है received cash from Mohan rupees thirty nine thousand in full settlement of his account. Rahim sorry Mohan received cash from Mohan rupees thirty nine thousand in full settlement of his account. Mohan के साथ हमारी यहां पे एक ट्रांजैक्शन हुई है जब हमने उसको माल भेजा हुआ है, सेल्स हमने मोहन को किया है क्रेडिट पे, कितना, फोर्टी थाउजेंड। अब हमने उससे पैसा रिसीव किया कितना, फोर्टी थर्टी नाइन थाउजेंड, लेकिन आपको साथ में क्या लिखा है, in full settlement of his account. That means हमने क्या किया है, फोर्टी थाउजेंड के बदले सिर्फ थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज लिए हैं, तो एक थाउजेंड रुपीज जो इसमें वन थाउजेंड रुपीज बचता है, that is a discount, that is discount allowed, that is that is the discount allowed by us to the Mohan, that is not a gain, that is an expense. Okay, then have we have one more transaction, goods costing rupees ten thousand given as charity. हमने कुछ चैरिटी की है बिजनेस में, तो हमने क्या चैरिटी में क्या दिया है, हमने अपने ही गुड्स दिए हैं, तो हमारे गुड्स जो है वो रिड्यूस हो जाएंगे, और किस पे, कॉस्ट प्राइस पे ऑब्वियसली रिड्यूस होंगे।
इससे क्या होगा, एक चैरिटी अकाउंट बनेगा और याद होगा आपको परचेज अकाउंट इन्वॉल्व होगा, क्योंकि हमारा स्टॉक डिक्रीज हो रहा है किस पे, कॉस्ट प्राइस पे। क्लियर है? Now I request you all, you just copy these transactions और you pause the video and take a screenshot, then we will start the ledger, we will start the journalizing, then we will start the ledger. तो मैं यहाँ पे अब रब करूंगा क्योंकि आपने कॉपी किया होगा, ठीक है। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अब बनाएंगे पहले इसकी जर्नल, और जर्नल से ही हमें क्या करना है, पोस्टिंग। किसमें हमें पोस्टिंग किसमें करनी है, फिर लेजर में, ठीक है, ओके। तो देखिए क्वेश्चन क्या था, ये क्वेश्चन हमें जो दिया गया था वो हम देखते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन जो हमें दिया गया था वो इस तरीके से है, हम जरा देख लेते हैं। तो ट्रांजैक्शंस मेरे पास है, क्या थी ट्रांजैक्शन, शाबाश। पहली ट्रांजैक्शन थी Rahim commenced business with cash rupees five lakh and furniture fifty thousand. Journal का फॉर्मेट बेटा जी अब आपको पता ही है क्या होता है जर्नल का फॉर्मेट। पहला डेट, ठीक है, डेट के बाद क्या होता है बेटा, पर्टिकुलर्स, ठीक है, पर्टिकुलर्स के बाद क्या होता है, लेजर फोलियो, ठीक है, लेजर फोलियो के बाद क्या होता है, डेबिट अमाउंट, ठीक, डेबिट अमाउंट के बाद क्रेडिट अमाउंट, ठीक है। This is the format of the journal. तो आज हम क्या करने जा रहे हैं, हम पहले जर्नल करेंगे और उसके बाद पोस्टिंग ऑफ ट्रांजैक्शंस करेंगे, किसमें, लेजर। और लेजर में क्या करना है, हमें सबके अकाउंट्स ओपन करने हैं, ठीक है। तो मैंने डेट लिया, पर्टिकुलर्स लिए और यहां से लेजर फोलियो, यह आपका डेबिट अमाउंट और यह है आपका क्रेडिट अमाउंट। क्लियर है? अब हमारे पास जो ट्रांजैक्शंस है वो हमें उनको पहले जर्नलाइज करना है। तो करते हैं जर्नलाइज पहले ट्रांजैक्शन को। क्या है, Rahim commenced business with cash rupees five lakh. तो मैं डेट तो यहाँ पे नहीं है तो मैं नंबर वन लिखूंगा। तो रहीम ने बिजनेस कमेंस किया है कैश से और उसके साथ साथ उसने क्या किया है, उसमें फाइव लाख रुपीस उसको हुआ है कि फाइव लाख रुपीस का कैश डाला है और फिफ्टी थाउजेंड रुपीस का फर्नीचर डाला है। तो मैं क्या करूंगा, कैश आया होगा बिजनेस में तो कैश अकाउंट को डेबिट करेंगे, ठीक है, कैश अकाउंट को क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। और फर्नीचर भी बेटा जी आया होगा, मैं लिखूंगा क्या, फर्नीचर अकाउंट को भी डेबिट करूंगा, ठीक है। तो ये कितने का है, फाइव लाख रुपीज यहाँ पे, और ये कितना है, ये फिफ्टी थाउजेंड का है। तो टोटल कैपिटल कितना हुआ, टोटल सर कैपिटल फिर हो गया फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो यहाँ पे लिखूंगा मैं टू कैपिटल अकाउंट, तो यहाँ पे लिखेंगे कितना, फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड। नरेशन लिखेंगे क्या इसकी, being Rahim commenced business with cash rupees five lakh and furniture rupees fifty thousand. Narration अब आप खुद भी लिख सकते हैं। तो अब नेक्स्ट ट्रांजैक्शन क्या थी, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन थी paid cash into bank, bank में पैसा जमा हुआ है तो लिखेंगे क्या, नंबर टू, बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे, ठीक है, बैंक अकाउंट को मैं क्या करता हूं, डेबिट, ठीक है। कितना बैंक में जमा हुआ है, that is fifty thousand rupees, okay, fifty thousand rupees bank में जमा हुआ है। और क्या निकलेगा हमसे, हमसे कैश निकलेगा, तो कैश अकाउंट को हमने क्रेडिट करना है। तो यहाँ पे मैंने कैश अकाउंट को क्रेडिट किया, तो डेबिट क्या हो गया, बैंक अकाउंट, क्रेडिट क्या हो गया, कैश अकाउंट। नरेशन क्या लिखेंगे, being Paid cash into bank. Number three, number three क्या हमारे पास ट्रांजैक्शन है, purchase goods on cash rupees four lakh. हम फोर लाख रुपीस की अब क्या कर रहे हैं, गुड्स परचेज कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, परचेज अकाउंट डेबिट होगा, जब हमने जर्नल के रूल्स पढ़े हुए हैं तो परचेज अकाउंट डेबिट होगा और कैश अकाउंट क्रेडिट होगा। तो कैश मेरा क्रेडिट हो गया, तो मैं लिखूंगा क्या इधर फोर लाख इधर लिखूंगा और फोर लाख यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मैंने किया, यहाँ पे ट्रांजैक्शन हो गई परचेज गुड्स ऑन कैश, तो being goods purchased on cash कितना फोर लाख। इसके बाद नंबर फोर ट्रांजैक्शन बेटे जी मेरे पास जो है वो है कि फोर्थ ट्रांजैक्शन है sold goods on cash rupees seventy thousand and on credit to Mohan rupees forty thousand. तो हमने क्या करना है, कैश पहले आया होगा, हाँ सर कैश आएगा, क्यों, क्योंकि मोहन हमने पहले कैश कितने का किया है सेल सेवेंटी थाउजेंड, और मोहन से, मोहन से तो प्रॉमिस हुआ था, मोहन ने जो प्रॉमिस किया था तो मोहन अकाउंट को भी डेबिट ही कर लेते हैं। वो कितना है सर, वो फोर्टी थाउजेंड है। तो टोटल सेल कितनी हो गई, टोटल सेल्स हो गई to sales account, to sales account. यहाँ पे टोटल मुझे लिखना है वन लाख टेन थाउजेंड, तो वन लाख टेन थाउजेंड हो गया। तो लिखूंगा मैं क्या नरेशन में, मैं लिखूंगा being sold goods on cash rupees seventy thousand and on credit to Mohan rupees forty thousand. Next transaction number five, five transaction क्या है, paid rent rupees five thousand through cheque. तो चेक जब होती है तो बैंक से होगा, तो हम क्या लिखेंगे, रेंट is an expense है ना, तो लिखूंगा रेंट अकाउंट को डेबिट करेंगे to cash account, to cash account. तो कैश को मुझे क्रेडिट करना पड़ा, कितना, sorry not cash because cheque दिया हुआ है, चेक जब होगी तो उस समय क्या होगा, बैंक अकाउंट क्रेडिट, बैंक से पैसे निकलेंगे, ठीक है। तो चेक के थ्रू आप दे रहे हो तो ये आपने बैंक के ही थ्रू किया, तो कितना था फाइव थाउजेंड, और यहाँ पे भी क्या लिखोगे फाइव थाउजेंड, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन जो बेटा जी है वो क्या है, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है purchase furniture rupees ten thousand through cheque. और एक चीज हम परचेज कर रहे हैं लेकिन वो गुड्स नहीं है, वो एसेट है, तो नाम ही लिखना पड़ेगा। फर्नीचर अकाउंट को बेटा जी डेबिट करना है, ठीक है। हमें क्या करना है, डेबिट फर्नीचर अकाउंट, क्योंकि furniture is an asset. Furniture account को मैंने डेबिट किया, फाइन है, ओके शाबाश। फर्नीचर अकाउंट कितने का बेटा जी, furniture sir ten thousand rupees का लाया है, तो लिखा मैंने इधर टेन थाउजेंड रुपीज। उसके बाद यहां से सर बैंक से ही हमने चेक ही दी है ना, तो पैसा बैंक से ही निकलेगा, तो लिखेंगे क्या, बैंक अकाउंट कितना, टेन थाउजेंड। क्लियर है। तो अब इसके बाद यहाँ पे क्लोज करेंगे। सर नरेशन आप नहीं लिख रहे हैं, नहीं नरेशन बेटा जी आप खुद अब लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि नरेशन अब आपको मैंने बताया है वो डिस्क्रिप्शन होती है। यहाँ पे आपको अब आज मेनली पोस्टिंग सीखनी है, जर्नल तो आपने ऑलरेडी सीखा हुआ है। तो अभी नेक्स्ट ट्रांजैक्शन लेते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन क्या थी, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन थी sir sold goods costing rupees ten thousand for fifteen thousand. मैंने कहा है आपसे जब भी आपको, जब भी आपको क्या करना हो, जब भी आपको sold goods costing rupees ten thousand for fifteen thousand, थोड़ा मैं ज़्यादा ही लेता हूँ, कैश मेरा कम पड़ेगा जब मैं बनाऊंगा। सोल्ड गुड्स मैंने टेन ही थाउजेंड लिखे, आप वन लाख भी लिख सकते हैं। तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे cash account debit, कैश अकाउंट को डेबिट करूँगा, ठीक है। तो मैंने वहाँ ट्रांजैक्शन में लिखाया था sold goods costing rupees ten thousand for fifteen thousand. अब मान लीजिए ऐसा है sold goods costing one lakh for rupees one lakh fifty thousand, तो मुझे सेलिंग प्राइस ही लेना है। सेलिंग प्राइस कितना है, मैंने लिया one lakh fifty thousand to sales account, मैंने सेलिंग प्राइस ही लेना है। क्वेश्चन ट्रांजैक्शन में मैंने लिखा था sold goods costing ten thousand for fifteen, मैंने अब टेन के बदले बेटा वन लाख लिया, ठीक है। तो वन लाख कॉस्ट प्राइस है और सेलिंग प्राइस फिर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। तो हमें सेल्स के समय हमेशा क्या लेना होता है, सेलिंग प्राइस। कॉस्ट प्राइस के साथ हमें कुछ भी नहीं है। तो क्या लिखेंगे नरेशन में फिर से, being sold goods on cash rupees one lakh fifty thousand. उसके बाद है Rahim paid fee of her daughter, fine, out of the business. Sir ये ड्राइंग्स हो गई, ये अपनी बेटी का ये पे कर रहा है, तो ये क्या है फिर ड्राइंग्स। तो ड्राइंग्स अकाउंट क्या हो जाएँगे, डेबिट हो जाएँगे। और सर किसके थ्रू आप दे रहे हैं, कैश दे रहे हैं कि चेक दे रहे हैं? सर हम कैश दे रहे हैं। सर जब कैश हम देंगे तो हमें कैश अकाउंट ही क्रेडिट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा कितना पे किया है इसने बच्चे का फी, वो पे किया है इसने Rahim paid fee of her daughter out of business five thousand मान लीजिए। मैंने अमाउंट शायद वहाँ पे नहीं लिखाया था, तो take it just five thousand. Amount के साथ हमें अभी कुछ नहीं, we have to just understand the concept, is that clear? Okay. इसके बाद हमारे पास है received cash from Mohan rupees thirty nine thousand in full settlement of the account. Rahim, I mean to say Mohan, Rahim मेरा नाम बहुत बार याद आता है बेटा, शायद पुराने जन्म जन्म ने ना कोई रहीम होगा, कोई बड़ा करीब ही है, नाम मुझे बार बार आता है। Received cash from, received cash from Mohan rupees thirty nine thousand in full settlement of his account. तो अब क्या कर रहे हैं, हमने रिसीव कर किया है कैश किससे, मोहन से। तो नाइन्थ ट्रांजैक्शन है अब, ठीक है। मैं रिसीव कर रहा हूँ कैश, कैश तो आएगा सर, यस डेफिनेटली आएगा। कैश हमें आ गया, कितने का आ गया सर, कैश आपका आएगा सिर्फ और सिर्फ आएगा वो थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का। सर एक हज़ार रुपये कहाँ चला गया, वो डिस्काउंट अलाउड है, वो मेरे लिए एक्सपेंस है, तो डिस्काउंट अकाउंट भी एक यहाँ पे बनाना पड़ेगा, डेबिट करना है कितना, थाउजेंड रुपीज़। और उसके साथ हिसाब कितना खत्म हो गया, किसके साथ, मोहन के साथ। मोहन के साथ हमारा पूरा हिसाब खत्म हो जाएगा, वो है forty thousand rupees. Is that clear? Okay. अब है इसके बाद हमारी एक और लास्ट ट्रांजैक्शन है, वो है टेंथ ट्रांजैक्शन। टेंथ ट्रांजैक्शन है goods costing rupees ten thousand given as charity. Sir charity हमारा एक्सपेंस बनेगा, सो लिखेंगे charity account debit because it's a nominal account है। सो चैरिटी अकाउंट को मैंने डेबिट किया और टू परचेज अकाउंट, क्योंकि गुड्स दिए हैं तो परचेज अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट होगा। सर कॉस्ट प्राइस कितना था, टेन थाउजेंड, यहाँ पे भी लिखूँगा टेन थाउजेंड, यहाँ पे भी लिखूँगा ten thousand, being goods given as charity. तो these are the journal entries. So हमने जर्नल एंट्रीज इसकी देखी कैसे हुई, ठीक है। तो अभी आप इसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक है, या आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे तो उसके बाद ही हम आगे पोस्टिंग करेंगे, ठीक है, ओके।
हाँ, अब यहाँ पे आपने बेटा जी देखा किस तरीके से ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया गया। अब हम ये जो है आपको अपने पास रखना है, ठीक है, अमाउंट भी आपको पता होगा, क्लियर है। तो आप इसमें देखेंगे एक, आप इसका स्क्रीनशॉट ले, मैं भी लेता हूं, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी पोस्टिंग करेंगे। तो पोस्टिंग कैसे करनी है वो हम अभी देख लेते हैं। ओके, तो अभी यहाँ पे मैं एक और इम्पॉर्टेंट बात अभी आपको बोलने जा रहा हूँ, उसको गौर से देख लेंगे। यहाँ तक मैंने अभी ट्रांजैक्शंस को इधर ही रखा। अभी हम क्या करने जा रहे हैं, अभी हम पोस्टिंग करने जा रहे हैं। देखिए अब क्या करना है बेटा जी, हमें ध्यान से देख लेंगे। हमारे पास इसमें से कौन कौन सा अभी हमने देखा अकाउंट है, हमें अब क्या बनानी है सर, लेजर। और लेजर में क्या करना है सर, लेजर में हमें डिफरेंट अकाउंट्स बनाने हैं। हमें लेजर जो है, इस लेजर में हमें डिफरेंट अकाउंट्स बनाने हैं। सर क्या क्या अकाउंट बनाना है वो ज़रा देख लीजिए। सर पहली ट्रांजैक्शन में कैश अकाउंट डेबिट हुआ है, फर्नीचर अकाउंट डेबिट हुआ है, कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हुआ है। एक तो मुझे कैश अकाउंट की ledger, so this is the ledger in which we have to open the accounts of all the, uh, we have to open all the accounts which are involved in the transactions, which are involved in the entries of the journal. सबसे पहले कैश है, तो यहाँ पे मेरा पहला अकाउंट कौन सा बनेगा, कैश अकाउंट। दूसरी ट्रांजैक्शन यहाँ पे फर्नीचर है, तो मेरा दूसरा अकाउंट कौन सा बनेगा, फर्नीचर मुझे बनाना पड़ेगा लेजर में। अगर एक ही ट्रांजैक्शन क्यों ना हो किसी भी अकाउंट से एसोसिएटेड, तो उसका भी लेजर में अकाउंट ओपन होगा। इसके बाद है मेरे पास कैपिटल अकाउंट। सर कैपिटल बनेगा, हाँ बनेगा, अगर कि कैपिटल की एक ही ट्रांजैक्शन है फिर भी हमें इस अकाउंट को ओपन करना है। Then we have got a one more account, that is bank account. So ये मैं हर एक एंट्री को दिखा रहा हूँ। यहाँ पे अब क्या है, बैंक अकाउंट, तो मुझे एक और लेजर बनानी होगी, कौन सी, बैंक अकाउंट की लेजर, ठीक है। अब इसके बाद सर यहाँ पे है टू कैश, कैश तो मैंने लिया है, कैश वाली ट्रांजैक्शन इसमें रिकॉर्ड होगी क्योंकि ये रेलेवेंट ट्रांजैक्शन होगी कैश अकाउंट में। उसके बाद क्या है सर, परचेजेस, क्या हमें लेना है, एक और अकाउंट बनाना है हमें लेजर में, that is purchases account, clear है। इसके बाद है हमारे पास कैश, कैश तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने अकाउंट लिया हुआ है। फिर है फोर्थ ट्रांजैक्शन, इसमें कैश आया है, कैश तो ऑलरेडी यहाँ पे लिया हुआ है। सर मोहन है तो हमें लिखना पड़ेगा यहाँ पे मोहन अकाउंट, हमें मोहन अकाउंट भी बनाना पड़ेगा, ठीक है। मोहन क्या है हमारे लिए, मोहन हमारे लिए डेटर है, तो आपको डेटर्स की लेजर यहाँ बनानी पड़ेगी, किसकी, मोहन की, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है सेल्स, सेल्स हमें यहाँ पे लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास सेल्स एक थी तो हमें सेल्स यहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद है रेंट अकाउंट, सर रेंट हमें लेना है, वेरी गुड, तो रेंट का भी अकाउंट आपको सेपरेटली ओपन करना पड़ेगा लेजर में। सर उसके बाद है बैंक, तो बैंक ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है, वो बैंक वाली ट्रांजैक्शन बैंक में अकाउंट में ही चली जाएगी। सर उसके बाद है फर्नीचर, फर्नीचर ऑलरेडी आया हुआ है। उसके बाद है टू बैंक अकाउंट, बैंक भी ऑलरेडी आया हुआ है, क्लियर है। उसके बाद है कैश अकाउंट, कैश तो मैंने ऑलरेडी लिया हुआ है। उसके बाद है सेल्स, सेल्स भी ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है। उसके बाद क्या है ड्राइंग्स, तो ड्राइंग्स मुझे बनाना पड़ेगा।
इसके बाद है क्या? कैश, ये तो मैंने लिया हुआ है। सर इसमें डिस्काउंट है तो डिस्काउंट मुझे बनाना पड़ेगा। क्लियर है? इसके बाद क्या है? सर मोहन, मोहन तो मैंने बनाया हुआ है। उसके बाद क्या है? चैरिटी, तो यहाँ पे क्या आएगा? चैरिटी अकाउंट भी मुझे बनाना है। तो ये सारे अकाउंट ओपन हो जाएँगे किसमें? लेजर में। तो टू परचेज, परचेज तो ऑलरेडी आया हुआ है। सो इसका क्या मतलब हुआ कि जो लेजर हमें बनानी है, इस लेजर में टोटल 11 अकाउंट्स खुलेंगे। 11 अकाउंट्स हमें ओपन करने हैं। किसमें? लेजर में। लेजर में कितने अकाउंट्स बेटा जी हमें ओपन करने हैं? We have to open 11 accounts in the ledger. जो हमें इन एंट्रीज में, जर्नल में जो एंट्रीज इन्वॉल्व हुई थी, उन्हीं के अकाउंट्स हमें सेपरेटली बनाने हैं। ठीक है, ओके। यहाँ पे अब हम, हम क्या कर रहे हैं, क्या क्या अकाउंट बनाना है sir? Cash account, furniture account, capital account, bank account, purchase account, Mohan account, sales account, rent account, drawings account, discount account, charity account, ये सारे अकाउंट्स हमें ओपन करने हैं। तो अभी जर्नल आपने कॉपी की हुई होगी, तो अब हम आपके पास ऑलरेडी वो होगी, तो हम उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम अब बनाएँगे क्या, क्या करेंगे इसके बाद हमें बनानी है अब लेजर। लेजर बनाने से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे गौर से सुनेंगे। देखिए, फॉर अब मुझे सारे लेजर्स, लेजर का फॉर्मेट तो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है, प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ है what is the format of the ledger that we discussed already. तो मैं पहले बात ले रहा हूं कैश अकाउंट की। जब मुझे कैश अकाउंट बनाना होगा, मान लीजिए कैश अकाउंट मुझे बनाना हुआ है, तो मान लो कैश अकाउंट आपको ऐसे टी फॉर्म में बनाना है, तो प्रॉपर फॉर्मेट वहां हम बना लेंगे। तो अब सबसे पहले मैं आपको देख रहा हूं पहली एंट्री जो जर्नल में है, सर इसमें कैश है, हाँ, तो ये वाली कैश एंट्री पहले वाली एंट्री है। सो पहली वाली एंट्री जो हमने की है, ये पहली वाली एंट्री जो मैंने टोटल 10 एंट्रीज दिखाई थी इसमें, ठीक है सर। पहली वाली जर्नल एंट्री जो है इसमें कैश इन्वॉल्व हुआ है, तो पहली वाली जर्नल एंट्री को हमें यहाँ कैश अकाउंट में दिखाना पड़ेगा, मैंने यहाँ पे टिक कर दिया, ठीक है सर। दूसरी वाली जर्नल एंट्री जो है बैंक अकाउंट कैश अकाउंट, इसमें भी कैश इन्वॉल्व हुआ है, तो that mean जो सेकंड सेकंड एंट्री जर्नल की है वो भी इस कैश अकाउंट, मैंने फिलहाल उठाया इसमें से कौन सा अकाउंट, कैश अकाउंट। मैंने अभी तो फॉर्मेट नहीं बनाया, मैं समझा रहा हूं बेटा जी कैश अकाउंट में कौन कौन सी एंट्री यहां जर्नल में वाली जो वो जो है उसको जो मुझे रिकॉर्ड करना है। अब दूसरा आपके पास है purchase account to cash account, sir इसमें भी कैश इन्वॉल्व हुआ है, सर कैश इसमें भी इन्वॉल्व हुआ है, तो थर्ड एंट्री जो जर्नल में है वो भी मुझे रिकॉर्ड करनी है, ठीक है बेटा। तो पहली जो पहली वाली एंट्री जो जर्नल में हुई थी, मैं आपसे पूछूंगा कैश वहां पे क्या हुआ था, आप बोलेंगे सर कैश पहली वाली एंट्री में डेबिट हुआ है और हमें कैश अकाउंट में रिकॉर्ड करना है। दूसरी वाली एंट्री में कैश क्या हुआ है सर, कैश दूसरी वाली एंट्री में क्रेडिट हुआ था, हमें इसको एंटर करना है। इसके बाद थर्ड इवेंट जो थर्ड एंट्री हमारी जर्नल में हुई थी सर, उसमें कैश आया है सर, हाँ कैश आया है, तो हमें कैश अकाउंट में लाना है, तो मैंने टिक कर दिया। और क्या हुआ था, कैश वहां पे क्रेडिट हुआ था, वेरी गुड। अब fourth transaction sir, fourth entry जो आप जर्नल की देख रहे हैं, इसमें सर कैश हुआ है, कैश आया है, हाँ आया है, तो फोर्थ वाली एंट्री जो है इसको भी मैं टिक करता हूं, कैश मुझे यहां पे आया तो कैश अकाउंट का जिक्र इसमें जरूरी आएगा, because यहां पे जो कैश से रिलेटेड ही ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी। सो कैश अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ वही ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होगी जो कैश से रिलेटेड होगी। सो क्या in cash account the relevant transactions are such transactions which are related with the cash. So any transaction which is not related with the cash is not to be recorded in the cash account, that will be the irrelevant transaction at that time. So अब फोर्थ वाला जो बेटा जी है आपके पास कैश, कैश क्या हुआ है? डेबिट। मैं भी क्या करूंगा? डेबिट। यहां पे मुझे क्या करना दिखाऊंगा, मैं समझाने के लिए अभी टिक क्रॉस कर रहा हूं ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इसके बाद fifth, six transaction, fifth I mean to say, fifth हमारे पास ट्रांजैक्शन है, फिफ्थ नंबर ट्रांजैक्शन फिफ्थ, यहां पे क्या एंट्री हुई है? Rent account to bank account. Sir इसमें कैश इन्वॉल्व ही नहीं हुआ है तो मैं फिफ्थ वाली को क्रॉस करता हूं, ठीक है। फिफ्थ वाली को मैंने क्या किया? क्रॉस। नेक्स्ट है हमारे पास सिक्स्थ ट्रांजैक्शन। सिक्स्थ ट्रांजैक्शन में क्या हुआ है? Furniture account debit to bank account. Sir इसमें भी कैश नहीं है, तो that means sixth वाली एंट्री को हमें कैश अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करना है। क्यों? क्योंकि वहां पे भी कैश नहीं है। सेवेंथ वाली एंट्री पे मैं आया तो कैश अकाउंट डेबिट हुआ है to sales account. Sir seventh वाली एंट्री को क्या करना है? उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, और किस साइड से दिखाया गया है वहां? डेबिट साइड से। क्लियर है? इसके बाद हमारे पास है सेवेंथ के बाद एट्थ। सर एट्थ वाली ट्रांजैक्शन में है drawings account to cash account. So drawings में कैश भी इन्वॉल्व है, तो यहां पे मेरे क्या है, जो एट्थ वाली ट्रांजैक्शन है, एट्थ वाली ट्रांजैक्शन के साथ कैश जुड़ा हुआ है, मैं टिक करूंगा और कैश वहां पे क्रेडिट हुआ है तो मैंने क्रेडिट लिखा। इसके बाद हमारे पास है none transaction number nine. Transaction number nine जो मेरे पास बेटा जी है वो यहां पे कैश इन्वॉल्व हुआ है, कैश अकाउंट डेबिट हुआ है, तो कैश को मुझे वहां पे टिक करना पड़ेगा और ये किस साइड से कैश आया है? डेबिट साइड से। सो उसके बाद है transaction number ten. Transaction number ten में चैरिटी अकाउंट जो हमारे पास है, जो एंट्री हमारी ट्रांजैक्शन टेन को जर्नल में हुई है वहां पे चैरिटी अकाउंट डेबिट हुआ है और परचेज अकाउंट क्रेडिट हुआ है, तो यहां पे कैश इन्वॉल्वड नहीं है, तो जब कैश इन्वॉल्वड ही नहीं है तो हम इसको यहां रिकॉर्ड नहीं करेंगे। सो ट्रांजैक्शन एंट्री नंबर टेन को हमें क्रॉस करना है, यहां पे नहीं दिखाना पड़ेगा। तो मैंने सर ये क्रॉस और ये टिक का मतलब समझाइए। सो टिक का मतलब है ये वो रेलेवेंट ट्रांजैक्शंस है जो कैश अकाउंट में रिकॉर्ड होगी, और जो क्रॉस वाली मैंने दिखाई वो कैश अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं होगी। सो कैश अकाउंट ये नंबर फाइव वाली जो एंट्री है जर्नल की, इसको रिकॉर्ड नहीं करेगा, और जो नंबर सिक्स है एंट्री जर्नल की उसको भी रिकॉर्ड नहीं करेगा, और जो हमारे पास है टेंथ वाली एंट्री जर्नल की उसको भी कैश अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं करेंगे। सर वो कहां पे रिकॉर्ड करेंगे? उनके लिए अपने अकाउंट्स है, ठीक है। सो वो चैरिटी अकाउंट में जाएगा, परचेज अकाउंट में जाएगा, ठीक है, फर्नीचर फर्नीचर अकाउंट में जाएगा, कैपिटल कैपिटल अकाउंट में जाएगा, बैंक की ट्रांजैक्शन बैंक अकाउंट में जाएगी, परचेज की ट्रांजैक्शन परचेज अकाउंट में जाएगी, मोहन की ट्रांजैक्शन मोहन अकाउंट में जाएगी, रेंट की ट्रांजैक्शन रेंट में जाएगी, ठीक है, फर्नीचर की फर्नीचर में। तो अपने अपने अकाउंट अपने अपने अकाउंट हमें ऑपरेट करने हैं, because जो, जो लेजर है इसमें सारे अकाउंट्स होंगे और उन अकाउंट की रेलेवेंट ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करनी है। अकाउंट की डेफिनेशन बेटा आपको पता है, what is an account? Account is a group और summary of relevant transactions having a particular head. So here I take a head of a cash account. तो मैंने कैश यहां लिया, तो कैश वाले अकाउंट की रेलेवेंट ट्रांजैक्शंस कौन सी होगी, कौन सी एंट्रीज यहां पोस्ट होगी? कैश अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस पोस्ट होंगी जो जहाँ पे कैश इन्वॉल्व हुआ होगा, जहाँ कैश इन्वॉल्व नहीं हुआ होगा वो कैश अकाउंट में पोस्ट नहीं होंगे, वो कहीं अपने अपने अकाउंटों में पोस्ट होंगे। क्योंकि कैश अकाउंट के लिए, कैश अकाउंट के लिए जो एंट्री नंबर फाइव है और सिक्स है और टेन है, these are irrelevant transactions to the cash account. Why? Because cash is not cash is not related with it, so we can not record, we can not post it to the cash account. Clear है? तो हमें सर कितने टोटल अकाउंट्स इस लेजर में बनाने हैं? हमें टोटल अलेवन अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे। तो फिलहाल मैंने कैश अकाउंट का दिखाया तो आपको टिक क्रॉस समझ आया होगा। अगर अब मैं लूँगा फॉर एग्जांपल, अब बेटा जी मैं ले रहा हूँ फर्नीचर अकाउंट। फर्नीचर अकाउंट जैसे देखते हैं, हाँ फर्नीचर अकाउंट में लिखता हूं। अब मैं समझाने के लिए यहाँ बेटा जी क्या कर रहा हूं, मैं आपको दिखा रहा हूं कि फर्नीचर अकाउंट का मुझे आगे लेजर बनाना है। सर फर्नीचर अकाउंट की रेलेवेंट ट्रांजैक्शन जरा बताइए कौन कौन सी है, कौन कौन सी एंट्री, कौन कौन सी एंट्री यहाँ पोस्ट होगी। ये मान लीजिए मेरा फर्नीचर अकाउंट है, मुझे अब पोस्ट करना है ना सर, पहली वाली एंट्री में फर्नीचर आया है, सर पहली वाली एंट्री को आप टिक करिए और फर्नीचर वहां पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है, तो मैंने डेबिट लिखा। सर दूसरी ट्रांजैक्शन में फर्नीचर है ही नहीं, तो दूसरी वाली एंट्री मुझे करनी नहीं, उसको क्रॉस करना है। तीसरी वाली एंट्री को क्रॉस करना है, फोर्थ को भी क्रॉस करना है, फिफ्थ को भी क्रॉस करना है, सिक्स को क्रॉस नहीं, सिक्स को टिक करिए, सिक्स को टिक करिए क्योंकि फर्नीचर वहां पे आया है और डेबिट हुआ है। क्लियर है सर? सेवेंथ को क्रॉस, एट्थ को क्रॉस, नाइन्थ को क्रॉस, टेंथ को क्रॉस, ठीक है, तो ये आएंगे ही नहीं because these are not the relevant transactions to furniture account. Furniture account में सिर्फ यही यही ट्रांजैक्शंस रेलेवेंट है, तो यही दो क्रॉस देखने हैं। So I will just take a one more example. Sir bank ledger बनानी है, सर बैंक की लेजर जब बनेगी, बैंक अकाउंट जब बनेगा तो बैंक अकाउंट की जरा बताइए सर, पहली वाले ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं होगी बैंक अकाउंट में क्योंकि इसमें बैंक नहीं इन्वॉल्व है। दूसरी ट्रांजैक्शन आएगी सर, नंबर टू जो है एंट्री जर्नल की, उसको मुझे यहां रिकॉर्ड करना है, टिक करिए सर, और बैंक वहां पे डेबिट हुआ है, ठीक है, और यहां पे फोर्थ में नहीं हुआ है, फिफ्थ में हुआ है सर, क्योंकि यहां पे लिखिए रेंट अकाउंट टू बैंक अकाउंट लिखा है, तो नंबर फिफ्थ ट्रांजैक्शन मैंने यहां पे दिखाया, इसको भी टिक करिए, और रेंट वहां पे, सॉरी बैंक वहां पे क्या हुआ है, बैंक वहां पे क्रेडिट हुआ है सर। इसके बाद यहां पे नहीं है बैंक, यहां पे नहीं है बैंक, यहां पे नहीं है बैंक, यहां पे नहीं है, तो इसके रिलेवेंट ट्रांजैक्शन खाली यही दो है। बात आपको समझ आई? इस तरीके से आपको आगे पोस्टिंग करनी है। You got the point clear? अब बात को समझ लेना। हाँ, अब देखिए मैं ट्रांजैक्शंस को दिखा जा रहा हूं, एक और बात आपको समझानी है। आपके पास यहां जर्नल में ना सारे लेजर, सारे अकाउंट्स दिखाए गए हैं। सो पहली वाली ट्रांजैक्शन जो है कैश अकाउंट, यहां पे कैश अकाउंट डेबिट हुआ है और फर्नीचर अकाउंट भी डेबिट हुआ है और टू कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हुआ है। सो कैश अकाउंट और फर्नीचर अकाउंट, कैश का था यहाँ पे पहले फाइव लाख और फर्नीचर का था फिफ्टी थाउजेंड, जो मैंने अभी अब यहाँ पे किया आपके पास ऑलरेडी होगा। तो आपके पास कैश फिफ्टी था, फाइव लाख था और ये कितना था फिफ्टी थाउजेंड, और फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड मेरा कैपिटल था। तो इसका क्या मतलब हुआ, कैश और फर्नीचर डेबिट डेबिट, इसका अपोजिट कौन सा है? कैश अकाउंट अगर मेरे पास जर्नल में है, एंट्री पहली आए तो इसमें कैश है, तो इसका अपोजिट कौन है? कैपिटल। फर्नीचर का भी अपोजिट क्या है? कैपिटल। सो कैश का, कैश की रिलेशन यहां किसके साथ है? कैपिटल के साथ। फर्नीचर की रिलेशन यहां पे किसके साथ है? कैपिटल के साथ। सर दूसरी, जरा दूसरी एंट्री देखिए, दूसरी एंट्री में हमारे पास बैंक है, ठीक है, बैंक आपका क्या हुआ है? डेबिट, और कैश क्या हुआ है? क्रेडिट। बैंक का रिश्ता यहाँ किसके साथ है? इस, इस वाली एंट्री में कैश के साथ, और कैश की, कैश का रिश्ता किसके साथ है? बैंक के साथ, क्योंकि यहाँ पे ये साथ साथ है। अब हमें इनको डाइवोर्स करना है, अब हमें इनको सेपरेट करना है, इनको अलग अलग करना है, अलग अलग अकाउंटों में डालना है। पहले तो ये साथ साथ, बैंक और कैश यहाँ पे एक जगह है, एक ही जगह, तो बैंक वाली, बैंक वाला बैंक अकाउंट में जाएगा, कैश वाला कैश अकाउंट में। अब हमने इनको अलग अलग किया, ठीक है। अब यहां देख लीजिए, बैंक का अपोजिट यहां पे क्या है? Cash account. Cash का अपोजिट क्या है यहां? Bank account. यहां पे मेरी एक वाली एंट्री है, परचेज है यहां पे, परचेज का अपोजिट क्या है बेटा जी? परचेज का अपोजिट क्या है? परचेज का अपोजिट बेटा जी क्या है? शाबाश, परचेज का अपोजिट सर हमारा कैश है, ठीक है। परचेज का अपोजिट क्या है? कैश, ठीक है। और इसी तरीके से मेरे पास यहां पे भी है कैश, कैश का अपोजिट यहां क्या है? सेल्स। मोहन का अपोजिट क्या है? सेल्स। अगर बोलेंगे सेल्स का अपोजिट क्या है? सेल्स का अपोजिट मोहन भी है और कैश भी है, क्योंकि क्रेडिट को डेबिट लेना है, अपोजिट लेना है ये, क्योंकि इसी पे रूल चलेगा। फर्नीचर यहां पे डेबिट हुआ है, तो फर्नीचर का मुझे बताइए अपोजिट क्या है? फर्नीचर का है बैंक। सर बैंक का अपोजिट बताइए, बैंक का अपोजिट फर्नीचर है। क्या मतलब है सर इसका अपोजिट का? सर जो डेबिट हुआ है डेबिट का अपोजिट क्रेडिट होगा और क्रेडिट का अपोजिट डेबिट होगा ऑब्वियसली। अब कैश है, कैश का यहां पे रिलेशन किसके साथ है? सेल्स। या इसका अपोजिट कौन है? सेल्स। सेल्स का खुद का अपोजिट कौन है? कैश। ड्राइंग्स का अपोजिट है कैश, कैश का अपोजिट है ड्राइंग्स। हाँ, कैश का यहां अपोजिट है मोहन, डिस्काउंट का भी अपोजिट है मोहन, और मोहन का अपोजिट दोनों है क्योंकि मोहन खुद क्रेडिट है और इसके दो डेबिट है, तो मोहन की यहां रिलेशन डिस्काउंट और कैश के साथ है। और यहां पे चैरिटी है, चैरिटी का अपोजिट परचेज, परचेज का अपोजिट चैरिटी। क्लियर है? यहां तक आपने समझ लिया। अब हम पहले बना रहे हैं क्या? पहले हम बनाने जा रहे हैं अब क्या? लेजर। किसकी लेजर? अब हम बनाएंगे लेजर पहले कैश अकाउंट, कैश अकाउंट की लेजर बनाएंगे, ठीक है। यहां पे मैं थोड़ा इधर ही रखूंगा आपको ये, और यहां से हम क्या बनाएंगे? लेजर ऑफ कैश अकाउंट। पहले हम लेंगे, अब हमें तो बहुत सारी लेजर्स बनानी है ना, अलग अलग सी लेजर्स, मैंने नाम दिए टोटल इन सारे लेजर्स के, वो आपने देखे होंगे। तो मैं फिलहाल बना रहा हूं यहाँ पे कैश का, ये मैंने एंट्रीज इधर ही रखी, अमाउंट आप फिर देख सकते हैं, ठीक है। फिर अमाउंट मेरे पास दी यहाँ पे है तो मैं अमाउंट इससे लेता हूँ, ठीक है, ओके। तो देख लीजिए क्या है। सबसे पहले हम बनाएंगे फॉर्मेट। किसका फॉर्मेट हम बनाएंगे? पहले फॉर्मेट किसका? हम लेजर का फॉर्मेट बनाएंगे। तो पहला मैंने यहाँ पे लिया कैश अकाउंट, मैं छोटा छोटा यहाँ दिखाऊंगा, आप प्लीज देख लीजिए। हाँ, पहले ऐसे ही है कैश अकाउंट का फॉर्मेट, सारे अकाउंटों का फॉर्मेट लेजर में सेम है। पहला डेट, डेट तो हमें नहीं दिया है तो मैं छोटा ही रखूंगा इसको। डेट के बाद क्या था? पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स के बाद क्या होता है? एलएफ, उसके बाद क्या होता है? अमाउंट, उसके बाद फिर से क्या होता है? डेट, डेट के बाद क्या होता है? पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स के बाद क्या है? एल एफ, उसके बाद क्या है? Amount. So this is the proper format of the ledger. हर एक लेजर का जो भी अकाउंट लेजर में बनेगा फॉर्मेट सेम होगा। डेट, पर्टिकुलर्स, उसके बाद J F, I mean to say not L F, ठीक है, क्योंकि जे एफ हम एल एफ लिखा था हमने जर्नल में, journal folio, folio means page number, और अब इसका, इसका देखना यहाँ पे, तो जर्नल फोलियो हम कहाँ पे डालते हैं? लेजर का यहाँ पे और इसका वहाँ पे। ये यहाँ पे जर्नल है और यहाँ आप लेजर बनाने जा रहे हैं, तो यहाँ पे क्या लेंगे आप? अमाउंट। फिर से डेट, पर्टिकुलर्स, ठीक है बेटा, यहाँ पे L, J F, J F के बाद अमाउंट। तो ये है आपका डेबिट साइड और ये रहा आपका क्रेडिट साइड। फिलहाल हम सीख रहे हैं पोस्टिंग, ठीक। अब पहली कैश अकाउंट की रिलेवेंट ट्रांजैक्शन आपको पता ही, वो आपने टिक अभी की थी। तो पहली वाली एंट्री में कैश इन्वॉल्व हुआ है या सर हुआ है? सर कैश क्या हुआ इधर? डेबिट हुआ है। हम भी डेबिट साइड से लिखेंगे, लेकिन इसके, इसके अपोजिट वाले से। तो कैश का अपोजिट क्या है यहाँ? कैपिटल है ना, या कैश की रिलेशन यहाँ अपोजिट के साथ, हमेशा अपोजिट साथ, डेबिट डेबिट के साथ रिलेशन नहीं बनाएगा। ये मान लीजिए मेल है ये फीमेल है, जैसे डेबिट मेल है ये फीमेल है, मेल फीमेल, हाँ यहाँ पे मेल मेल नहीं चलेगा, फीमेल फीमेल नहीं चलेगा, मेल फीमेल, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे मेल है, I mean to से कैश है, कैश हमारे पास है यहाँ पे, ओके, और कैपिटल है यहाँ पे, क्लियर। तो अब मैं देख रहा हूं यहां से जो भी एंट्रीज हम करेंगे, नंबर वन, नंबर वन वाली एंट्री का यहाँ पे पोस्टिंग हो रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या था बेटा, यहाँ पे हमारे पास था कैश अकाउंट, ठीक है। तो कैश अकाउंट जो आपके पास था वो आप जरा देख लीजिए। तो यहाँ पे आपको जो भी एंट्री करनी है वो टू से स्टार्ट होती है और यहाँ से जो भी एंट्री होगी वो बाई से स्टार्ट होगी, ठीक है। तो पहली वाली एंट्री कैश क्या हुआ सर? डेबिट हुआ है, तो हम भी डेबिट ही करेंगे, ये डेबिट साइड है ना, हम भी डेबिट ही करेंगे, लेकिन इसके अपोजिट से, इसकी जिसके साथ रिलेशन है वो है कैपिटल। तो मैंने लिखा है to capital account, to capital account. इसमें हमारे पास अमाउंट कितना था? अमाउंट सर इसमें था फाइव लाख रुपीस, तो मैंने लिखा इधर फाइव लाख रुपीस, क्योंकि कैश अकाउंट है, सिर्फ कैश ही मुझे देखना है। यहाँ पे मैं तो फर्नीचर देखूंगा नहीं सर, फर्नीचर अपने अकाउंट में आएगा, फर्नीचर अकाउंट में। सर दूसरी एंट्री है बैंक अकाउंट, डेबिट हुआ है, कैश क्रेडिट हुआ है, हम भी क्रेडिट करेंगे, बाई आगे लिखेंगे, परफिक्स बाई होगा, और साथ में क्या लिखेंगे? बाय, इसका opposite by bank account, by bank account. कितना अमाउंट? अमाउंट मुझे दिया हुआ है वो है फिफ्टी थाउजेंड, वो है फिफ्टी थाउजेंड, यहाँ पे लिखा फिफ्टी। और ये क्या सी डेट हमने नंबर टू देखा, डेट्स तो नहीं दिए थे, नंबर दिए थे, मैंने नंबर टू वाली एंट्री यहाँ पे पोस्ट कर दी, ठीक है। देखिए ये वाला क्रेडिट हुआ था, हमने भी क्रेडिट ही कर दिया है ना, ये वाला डेबिट हुआ था, हमने भी डेबिट ही किया, लेकिन अब इनके अपोजिट नाम से, इनके अपोजिट नाम से। बात आपको समझ आई? शाबाश। और याद रखिएगा एक और पॉइंट याद रखेंगे अभी हम, ठीक है। देखिए।
क्लियर। अब देखिए यहाँ पे मैंने कौन सा अकाउंट बनाया, कैश अकाउंट। यहाँ पे कहीं पे टू कैश नहीं आना चाहिए, न यहाँ से बाय कैश आएगा। क्यों? क्योंकि जो अकाउंट आप बना रहे हो यहाँ पे उसके नाम की कोई एंट्री नहीं होगी। जैसे ये कैश अकाउंट है, टू कैश अकाउंट कभी भी यहाँ पे नहीं आएगा, to by bank by cash account यहाँ पे कभी नहीं आएगा, क्योंकि ऊपर कैश अकाउंट है। क्लियर है? ये चीज याद रखना है। अब इसके बाद है सर तीसरी ट्रांजैक्शन। तीसरी क्या में भी कैश क्या हुआ है, क्रेडिट। तो मैंने लिखा थर्ड, क्या हुआ है कैश क्रेडिट। मैं भी क्या करूँगा, क्रेडिट। तो यहाँ से मैं लिखूँगा इसको बाय परचेजेस अकाउंट। हमें यहाँ पे क्या लिखना है, बाय परचेजेस अकाउंट। कितना अमाउंट है, परचेज कितना क्या किया था आपने, फोर लाख रुपीस। तो लिखेंगे इधर फोर लाख। क्लियर। इसके बाद है फोर्थ वाली ट्रांजैक्शन। फोर्थ में सर कैश आया है, फोर्थ में कैश है, ठीक है। तो फोर्थ वाला कैश डेबिट हुआ है, हम भी डेबिट ही करेंगे। तो मैंने लिखा फोर यहाँ से फोर्थ वाली एंट्री को, तो ये हुआ है, हमें सिर्फ अमाउंट कैश का लिखना है। कैश का अमाउंट उधर सेवेंटी थाउजेंड है और मोहन का फोर्टी है, टोटल सेल हुई है वन लाख टेन थाउजेंड। तो मुझे देखना है जिसका मैं देख रहा हूँ उसी का अमाउंट। तो मैं लिखूंगा कैश का अपोजिट क्या है, सेल्स, तो मैं लिखूंगा टू सेल्स अकाउंट। तो मैंने क्या लिखा, टू सेल्स अकाउंट। क्या लिखा मैंने, टू सेल्स अकाउंट। कितना है कैश का, कैश का अमाउंट सर सिर्फ था सेवेंटी थाउजेंड, तो लिखा आपने इधर सेवेंटी थाउजेंड। शाबाश। इसके बाद है सर फिफ्थ, फिफ्थ में कैश नहीं है तो यहाँ पे कैश नहीं आएगा। सर सिक्स्थ में है, सिक्स्थ में भी कैश नहीं है तो नहीं आएगा। सेवेंथ में कैश है, सेवेंथ वाली एंट्री में कैश है, कैश सर डेबिट हुआ है, हम भी डेबिट करेंगे किस नाम से, सेल्स के नाम से। तो लिखा मैंने टू सेल्स अकाउंट। एक और सेल हुई है, ठीक है, तो मैंने सेल्स अकाउंट यहाँ पे लिखा, ठीक है। क्लियर। कितना है वो, वो है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यहाँ पे लिखा मैंने यहाँ से, तो सेल्स अकाउंट। तो नंबर क्या था इसका, नंबर था सर इसका सेवेंथ, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पे sir drawings account cash. Cash क्या हुआ है, क्रेडिट। हम भी क्या करेंगे, क्रेडिट, लेकिन क्या लिखेंगे, इसका रिलेशन जिसके साथ है वो किसके साथ है, इसकी रिलेशन ड्राइंग्स, या जो इसका अपोजिट है वो क्या है, ड्राइंग्स। तो क्या लिखा मैंने यहाँ से, बाय ड्राइंग्स अकाउंट। कितना है बाय ड्राइंग्स अकाउंट, ड्राइंग्स कितना किया था बेटा जी हमने, वो किया था फाइव थाउजेंड, क्योंकि उसने अपने बच्ची का फी भरा था, ठीक है। इसके बाद ये क्या नंबर था इसका, वो था एट, तो मैंने लिखा एट। इसके बाद है नाइन्थ वाली ट्रांजैक्शन। नाइन्थ वाली है जो, इसमें क्या करना है, कैश यहाँ पे सर डेबिट हुआ है, हम भी क्या करेंगे डेबिट, लेकिन किसके नाम से, अपोजिट के नाम से, वो क्या है, मोहन। तो इधर क्या लिखूंगा मैं, टू मोहन अकाउंट। और अमाउंट किसका लिखना है, कैश का। कितना कैश आया था, थर्टी नाइन थाउजेंड, तो लिखा मैंने इधर कितना, थर्टी नाइन थाउजेंड। यहाँ पे आपको समझ बात आई होगी। तो हम क्या प्रोसेस अभी कर रहे हैं, हम पोस्टिंग कर रहे हैं, जर्नल से पोस्टिंग कर रहे हैं ट्रांजैक्शंस को, कहाँ पे, यहाँ पे। तो ये थी सिर्फ नाइन्थ, सर टेंथ वाली इसमें नहीं आएगी। सो यहाँ तक हमने क्या सीखा, this is what is called posting. अभी तक हमने क्या देखा, पोस्टिंग, ठीक। अगर मैं एक और अकाउंट लूंगा, मान लीजिए अभी मैंने इसको फिलहाल मैंने सिर्फ पोस्टिंग की, बैलेंसिंग अभी मैंने नहीं दिखाई, सिर्फ मैं क्या कर रहा हूं अभी पोस्टिंग, बैलेंसिंग हम बाद में देख लेते हैं। फिलहाल हम, क्योंकि लेजर में मैंने कहा दो काम होते हैं, एक पोस्टिंग, दूसरी बैलेंसिंग। फ़िलहाल हम क्या कर रहे हैं? पोस्टिंग। मैं लेता हूँ अब बैंक अकाउंट। क्या ले रहा हूँ? Bank account. तो ऊपर क्या मैंने लिखा? Bank account. Sir column same रहेंगे? हाँ बिल्कुल सेम रहेंगे। Date particulars JF amount, date particular JF amount. ये रहा इसका डेबिट साइड और ये रहा इसका क्रेडिट साइड। ठीक है, तो अभी क्या हम कर रहे हैं? सिर्फ़ पोस्टिंग कर रहे हैं, हमने अभी बैलेंसिंग नहीं की। अब पहली वाली एंट्री में बैंक है? नहीं है। दूसरी वाली बैंक है, यह बैंक है, तो मैं लिखूँगा नंबर टू, इधर लिखूँगा मैं टू कैश अकाउंट, क्योंकि बैंक का अपोजिट उधर क्या है? कैश। तो मैंने इधर क्या लिखा? कैश। और बैंक क्या हुआ था? डेबिट। मैंने भी क्या किया? डेबिट साइड से, लेकिन किस नाम से? अपोजिट, जिसके साथ इसके रिलेशन थी वो क्या था? कैश। तो क्या थी वो एंट्री? वो कितना अमाउंट था? फिफ्टी थाउज़ेंड। तो लिखूँगा मैं इधर फिफ्टी थाउज़ेंड, जो बैंक से रिलेटेड था, फिफ्टी थाउज़ेंड। Okay clear. इसके बाद सर बैंक और यहाँ पे है रेंट, आपने रेंट दी है, रेंट यहाँ पे बैंक क्या हुआ है? क्रेडिट। मैं भी क्या करूँगा? क्रेडिट, लेकिन किस नाम से? इसके अपोजिट के नाम से। तो क्या लिखूँगा इधर? By rent account, by rent account. कितना अमाउंट है रेंट का? वो था सर फाइव थाउज़ेंड। तो लिखा मैंने इधर क्या? फाइव थाउज़ेंड। इसके बाद है नेक्स्ट कोई बैंक से रिलेटेड? नो, दो ही एंट्रीज हुई थी ना, एक और है, yes obviously that is furniture. हमने सर फर्नीचर खरीदा है, चेक उसको दी है, तो बैंक से पैसे निकले होंगे, तो क्या करेंगे? बैंक को क्रेडिट, तो क्रेडिट ही है ना बैंक, तो मैं क्रेडिट ही लिखूँगा, लेकिन इसके अपोजिट के नाम से, किससे? फर्नीचर के नाम से। ठीक है, फर्नीचर अकाउंट क्लियर। तो कितना फर्नीचर कितने का खरीदा था? दस हजार रुपए का। तो दस हजार रुपए का फर्नीचर मैंने लिखा, तो चेक उसके लिए दी थी, तो दस हजार इधर लिखा मैंने। इसके बाद कोई बैंक से रिलेटेड है ही नहीं, तो पोस्टिंग हो गई किसमें? बैंक अकाउंट में। चलते हैं आगे नेक्स्ट अकाउंट पे। तो मैं लेता हूं अब यहाँ पे से फॉर एग्जांपल फर्नीचर वाला का अकाउंट मैं बनाने जा रहा हूं, फर्नीचर की पोस्टिंग करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा मैंने फर्नीचर अकाउंट, ये रहा उसका डेबिट और यह रहा आप उसका क्रेडिट। ठीक है, फर्नीचर यहाँ पे इन्वॉल्व है पहली वाली ट्रांजैक्शन में, यहाँ पे फर्नीचर यहाँ डेबिट हुआ है, क्योंकि डेबिट डेबिट है ना, तो फर्नीचर डेबिट हुआ है, मैं भी डेबिट ही करूंगा, किसके अपोजिट नाम से, वो क्या उसका कैपिटल। तो कौन सी वाली ट्रांजैक्शन? नंबर वन, तो लिखूंगा क्या इधर? To capital account, to capital account. कितना फर्नीचर का जितना वैल्यू था वो कितना था? फिफ्टी थाउज़ेंड। तो यहाँ पे लिखना पड़ा फिफ्टी थाउज़ेंड। तो अगर फर्नीचर ऊपर लिखा है ना अकाउंट का है, अकाउंट के, इस अकाउंट का हेड क्या है? फर्नीचर। इस अकाउंट का हेड क्या है? बैंक। इस अकाउंट का हेड क्या है? कैश। तो कैश यहाँ पे कभी आएगा? नहीं। क्या बैंक वाला यहाँ नीचे आएगा कहीं? नहीं। क्या फर्नीचर यहाँ पे कहीं आएगा? नहीं। ओके, समझ लिया सर। इसके बाद बताइए बेटा जी, अब फर्नीचर यहाँ पे एक जगह पे, दूसरी जगह है फर्नीचर, यहाँ पे डेबिट हुआ है फर्नीचर, हम भी डेबिट करेंगे, बिल्कुल डेबिट करेंगे। ट्रांजैक्शन नंबर, ये एंट्री सिक्स थी, to bank account, opposite furniture वहां पे मैंने डेबिट ही किया, डेबिट, लेकिन अपोजिट क्या था इसका? बैंक। तो मैंने लिखा टू बैंक अकाउंट। कितने का फर्नीचर हमने खरीदा था? दस हजार रुपए का। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए एक बात सुन लीजिए, बैंक अकाउंट में फर्नीचर को हमने एंटर किया किया सर, जब फर्नीचर खुद बनेगा वो भी बैंक को याद, ये ऐसी बात है, जो दोस्त जिसको याद करता है ना वो भी उसको याद करेगा। देखो बैंक अकाउंट ने याद किसको किया? फर्नीचर अकाउंट को। क्या किया याद? क्रेडिट की, क्रेडिट कर, क्रेडिट करने से याद किया। अब जब फर्नीचर अकाउंट अपना बनाएगा वो भी बैंक को याद करेगा, लेकिन अपोजिट से। अगर इसने इसको क्रेडिट साइड से याद किया, ये डेबिट साइड से याद करेगा। बात समझ आ गई कुछ?
अब यहाँ पे बात को सुनिए, कैश अकाउंट ने याद किया था ना बैंक को, याद करने का मतलब एंटर किया था, कैश अकाउंट में इसकी एंट्री हुई है, कैश अकाउंट में इसकी पोस्टिंग हुई। यहाँ पे क्या लिखा मैंने, बाय बैंक अकाउंट। अब जब मैं बैंक अकाउंट बनाऊँगा मैं भी कैश का जिक्र करूँगा, लेकिन डेबिट साइड से। देखो क्या होगा, देखो यहाँ पे है ना ये फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर है, क्लियर है, शाबाश। तो देखिए इसी तरीके से आपने देखा यहाँ पे हमारे पास एंट्री जिस तरीके से हो रही है वो उस अकाउंट को याद करेगा। जैसे कि परचेज यहाँ पे याद हुआ है, कैश अकाउंट ने किसको याद किया, परचेज अकाउंट। जब परचेज अकाउंट की लेजर बनेगी, परचेज भी कैश को याद करेगा, लेकिन अगर इसने क्रेडिट साइड से किया परचेज अकाउंट को डेबिट साइड से करेगा। आपको बात समझ आई, क्लियर हुआ? तो फर्नीचर की पोस्टिंग हो गई, फर्नीचर की भी सर पोस्टिंग हो गई। ऐसे आपको सारे अकाउंट्स बनाने हैं, ऐसे आपको क्या करने हैं सारे अकाउंट्स। हमने अभी सिर्फ क्या देखा, पोस्टिंग। अभी हम क्या नहीं देख रहे, हमने अभी बैलेंसिंग सर नहीं देखी। फर्नीचर के बाद मैं लेता हूं से for example I will take just now purchases, ठीक है। तो मैं क्या ले रहा हूं, परचेजेस अकाउंट। परचेज अकाउंट का मैं अब पोस्टिंग करने जा रहा हूं। ये है डेबिट साइड और ये क्या है, क्रेडिट साइड। अभी मैं सिर्फ पोस्टिंग कर रहा हूं, बैलेंसिंग नहीं कर रहा हूं। सर यहां पे पहले वाले में परचेज है नहीं, इसमें परचेज है नहीं, इसमें परचेज है, परचेज है, हाँ है। सर क्या हुआ है, डेबिट। हम भी क्या करेंगे, डेबिट किस नाम से, कैश के नाम से। तो लिखूँगा मैं क्या, टू कैश अकाउंट, जो मैं अभी कह रहा था आपसे, टू कैश अकाउंट, ठीक है। कितना है वो, वो कितने का हमने परचेज किया था, फोर लाख रुपीस। अब देखो कैश अकाउंट की लेजर ये है, तो कैश अकाउंट ने किया था ना परचेज को याद, किस साइड से याद किया था, क्रेडिट साइड से। अब जब परचेज अकाउंट बनाया गया, परचेज अकाउंट ने भी याद किया कैश को, किस साइड से, इसके अपोजिट से, डेबिट। याद रखना चाहिए, जो अकाउंट किसी दूसरे अकाउंट की एंट्री किसी में करेगा, जब उसकी बारी आएगी ना अपने लेजर की, वो भी उसका याद करेगा, लेकिन अपोजिट इफेक्ट देगा। याद देख लीजिए, कैश अकाउंट आपने बनाया, कैश अकाउंट ने याद किसको किया, परचेज और बैंक को। बैंक बैंक की जब लेजर बनी तो बैंक ने भी याद किया कैश को डेबिट साइड से, यही फिफ्टी थाउजेंड। परचेज को कैश अकाउंट ने परचेज को याद किया था किस साइड से, क्रेडिट साइड से। अब परचेज की अपनी बारी आई, परचेज की लेजर अपनी बनी ना, परचेज कहेगा मैं भी इसको याद करूँगा, किसको, कैश अकाउंट को, लेकिन करूँगा डेबिट साइड से। देखो लिखा to cash account four lakh rupees. समझ बात आई। नेक्स्ट है बेटा जी परचेजेस कहीं और, यहाँ पे परचेजेस था और है कहीं परचेजेस नहीं, एक ही जगह परचेज है, इसको एक ही जगह पे आएगा। ऐसे ही आपको क्या बनाना है, ऐसे आप बनाएँगे से फॉर एग्जांपल रेंट अकाउंट, और रेंट को भी कितनी जगह, एक ही जगह आया है, तो रेंट कहाँ पे देखेंगे आप, देखिए रेंट, रेंट आपका है डेबिट हुआ है, हम भी क्या करेंगे डेबिट, लेकिन किस नाम से, to bank account, to bank account. कितना, कितना, शाबाश, रेंट कितना दिया था, फाइव थाउजेंड, तो लिखा मैंने इधर फाइव थाउजेंड। अब जरा गौर करिए, हाँ हमने बैंक की लेजर बनाई, हाँ बनाई सर। सर बैंक अकाउंट ने याद किया था रेंट अकाउंट को क्रेडिट साइड से, अब रेंट अकाउंट की लेजर बनी, इसने भी याद किया बैंक अकाउंट को किस साइड से, डेबिट साइड से। इस तरीके से होता है, जो जिस अकाउंट में एंट्री होती है जब फिर उसकी लेजर बनती है वो भी उसकी एंट्री करता है, लेकिन अपोजिट साइड से, याद रखिएगा। बात आपको समझ आई। सो किस तरीके से हमने पोस्टिंग की, ऐसे आपको सारे अकाउंट्स बनाने हैं। सो मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि आपको याद मतलब क्लियर हुआ होगा कि अगर आपको कोई डाउट है या कोई इश्यू होगा तो मुझे आप बताइए, नेक्स्ट वीडियो में हम उसको क्लियर करेंगे। बात आपको समझ आई? तो आज हमने देखा किस तरीके से हमने पहले ट्रांजैक्शंस की जर्नलाइजिंग की, जर्नल की, तो उन जर्नल एंट्रीज को हमने फिर कैसे पोस्टिंग किया, किसमें, लेजर अकाउंट्स में, तो वो आपने देख लिया, उसके रूल्स आपने समझ लिए। आज के लिए इतना ही। Next we will see in another class. Thank you.